बच्चों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। तो दो दिन जो है अपन वीडियो नहीं बना पाए, आज की इस क्लास में फिर आगे बढ़ते हैं। हम एनडीए के लिए कुछ क्लासेस की बात कर रहे थे, तो हमारा टॉपिक जो था वो प्रोनाउन था। प्रोनाउन, प्रोनाउन से रिलेटेड हम कुछ कॉन्सेप्ट्स पढ़ रहे थे, तो आज उन्हीं कॉन्सेप्ट्स में आगे बढ़ते हैं। देखिए बच्चों, हमने एक कॉन्सेप्ट में कुछ रूल्स पढ़े थे, आज की इस क्लास में कुछ और रूल्स। तो यहाँ पर आज हम सबसे पहले यूज़ ऑफ दैट की बात करने वाले हैं। किसकी बात करेंगे? यूज़ ऑफ दैट। ये दैट के क्या-क्या यूजेस हैं। दैट के जो यूज़ हैं वो कुछ इस तरह से हैं। दैट के यूज़ यहाँ से स्टार्ट करते हैं। पहला यूज़ ये है कि दैट जो होता है वो अगर किसी सेंटेंस में एक पर्सन प्लस एक एनिमल हो, किसी सेंटेंस में एक पर्सन और एक एनिमल हो, या फिर सेंटेंस में पर्सन प्लस थिंग हो, तब उस कंडीशन में हम सेंटेंस में किसका यूज़ करते हैं? दैट का यूज़ करते हैं। अब कैसे करते हैं, यहाँ पर एग्जांपल से समझिए कि जैसे अपने कहते हैं both, both the rider, both the rider and the horse which fell down, which fell down were wounded, were wounded. दोनों घोड़ा और घुड़सवार जो नीचे गिरे वो जख्मी हो गए। अब मान लो ये इस तरह से एरर का कोई क्वेश्चन होता, ये इसका ए पार्ट, ये इसका बी पार्ट और ये इसका सी और ये D. Both the rider and the horse which fell down were wounded. अब यहाँ पर देखो राइडर जो होता है ना, ये पर्सन है, राइडर मतलब घुड़, घुड़सवार, और हॉर्स एनिमल है। इसका मतलब सेंटेंस में एक पर्सन और एक एनिमल है, तो पर्सन और एनिमल होगा तो ऐसे सेंटेंस में हम विच का यूज़ नहीं कर सकते। ऐसे सेंटेंस में हम किसका यूज़ करेंगे? दैट का यूज़ करेंगे। ऐसे ही पर्सन और थिंग होता है तब भी अपन दैट का यूज़ करते हैं। जैसे ये सेंटेंस होता, अ, both, both the rider, the rider नहीं, both the driver, the driver and the car, and the car which you, which you saw in the market, saw in the market belong to me, belong to me. ये कह रहा है दोनों जो ड्राइवर और कार तुमने बाजार में देखी थी वो मेरे हैं। तो ये इसका ए पार्ट, ये बी पार्ट हो गया, ये सेंटेंस का हो गया सी पार्ट और ये हो गया डी। अब ड्राइवर क्या है, पर्सन है, और कार क्या है, थिंग है। और तो कार और पर्सन, इसका मतलब पर्सन और थिंग हुआ, तो पर्सन और थिंग हुआ तो ऐसे सेंटेंस में हम किसका यूज़ करते हैं, दैट का यूज़ करते हैं। ऐसे सेंटेंस में विच का यूज़ नहीं होगा। इसका कॉन्सेप्ट नंबर टू क्या है, अगर किसी सेंटेंस में द सेम, द सेम या द ओनली या फिर द लिटिल, द लिटिल या फिर नन आ जाए तो ऐसे सेंटेंस में हमें रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में दैट का यूज़ करना होता है। अब कैसे एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे ये एग्जाम्पल है, man is, man is the only animal, only animal which can think. मनुष्य एकमात्र ऐसा पशु है जो सोच भी सकता है। तो ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये सेंटेंस का है बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी पार्ट और डी। अब इस सेंटेंस में द ओनली आ रहा है और जब द ओनली आ जाएगा तो ऐसे सेंटेंस में हम विच का या हु का यूज़ नहीं करेंगे, ऐसे सेंटेंस में हम किसका यूज़ करेंगे, दैट का। तो man is the only animal that can think. इसी तरह दूसरा क्वेश्चन है, you are the, you are the same boy, you are the same boy whom I saw in the market, in the market. ये सेंटेंस है। अब इस सेंटेंस में देखो द सेम आ रहा है तो फिर होम का यूज़ नहीं होगा, यहाँ पर यूज़ किसका होगा, दैट का यूज़ होगा। तो दैट के यूज़ पढ़ रहे हैं अपन, और अपना कॉन्सेप्ट नंबर पहला ये है, इसको अपन इस तरह से बॉक्स में लिख लेते हैं, है ना। एनिमल, पर्सन और एनिमल होगा तो सेंटेंस में दैट का यूज़ होगा, और पर्सन और थिंग होगा तो भी सेंटेंस में दैट का प्रयोग होगा। और दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है हमारा, दूसरा कॉन्सेप्ट ये है, अगर किसी सेंटेंस में the same, the only, the little या द नन, ओनली नन ये होगा तो ऐसे सेंटेंस में भी हम दैट का यूज़ करते हैं। आगे देखें दैट के और क्या यूज़ हो सकते हैं। दैट का तीसरा यूज़, दैट का तीसरा कंसेप्ट ये है कि अगर किसी सेंटेंस की शुरुआत हु से या फिर व्हाट से या फिर विच से हो और लास्ट में क्वेश्चन मार्क हो तो बीच में अगर किसी रिलेटिव प्रोनाउन की ज़रूरत पड़ेगी तो वो दैट होगा। ये कॉन्सेप्ट नंबर दैट का तीसरा। जैसे एग्जाम्पल से समझ लेते हैं अपन, एग्जाम्पल से क्या समझें, जैसे अपने कहते हैं who am I, who am I, who scold you, who am I who scold you. इसका अर्थ हुआ कि तुम्हें डांटने वाला मैं कौन होता हूँ। अब सेंटेंस की स्टार्टिंग किससे हो रही है, हु से, और ये सेंटेंस मान लो एरर का होता, ए पार्ट, ये इसका बी पार्ट, ये इसका सी पार्ट और ये no error D part. Sentence की स्टार्टिंग है हु से, लास्ट में है क्वेश्चन मार्क, तो बीच में हु नहीं आ सकता। बीच में किसका यूज होगा, बीच में यूज होगा दैट का। Who am I that scold you. इसी तरह अगर अपन ऐसे लिखें what is there, what is there which makes you laugh, which makes you laugh, what is there which makes you laugh, वहाँ क्या है जिस पर तुम्हें हँसी आ रही है। ये सेंटेंस का ए पार्ट है, सेंटेंस का बी पार्ट है, सेंटेंस का सी पार्ट है और नो एरर। अब देखो सेंटेंस की शुरुआत व्हाट से हो रही है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क है, तो बीच में विच नहीं आएगा, बीच में दैट आएगा। इसी तरह अगर अपन ऐसे कह दें कि which is your book, which is your book, which is your book which you like most, which you like most, तुम्हारी कौन सी पुस्तक है जिसे तुम बेहद पसंद करते हो। तो ये सेंटेंस का है ए पार्ट, ये है सेंटेंस का बी पार्ट, ये है सेंटेंस का सी पार्ट और डी। अब सेंटेंस की शुरुआत किससे है, विच से, लास्ट में क्या है क्वेश्चन मार्क, तो बीच में क्या आएगा, बीच में आएगा निश्चित रूप से दैट आएगा। और एक चौथा कॉन्सेप्ट अपन को और याद रखना है। चौथा कॉन्सेप्ट कौन सा है, फोर्थ नंबर, कि no preposition, no preposition, no preposition before, before that. That से पहले प्रीपोजिशन का यूज नहीं होना चाहिए, कोई भी प्रीपोजिशन that से पहले नहीं आ सकता। ये हमारा फोर्थ कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पर देखते हैं अपन, जैसे अपन कहते हैं the medicine, the medicine of that, of that alcohol, alcohol is a component, component should not be given, should not be given to the children, to the children. ये कह रहा है ऐसी दवाइयाँ जिनमें अल्कोहल हो बच्चों को नहीं देनी चाहिए। तो देखो बच्चों यहाँ पर दैट का यूज़ हो रहा है और उससे पहले प्रीपोजिशन आ रहा है, तो अगर ये एरर का सेंटेंस होता तो यहाँ पर सेंटेंस में मिस्टेक है, यहाँ पर सेंटेंस में एरर है। तो ये हालाँकि दैट के बहुत सारे कंसेप्ट्स होते हैं, लेकिन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट थे, इनको आपको याद रखना है।
अब हम बात करते हैं किसकी, एक होता है हु और एक होता है हुम और एक होता है हुज। इनकी कहानी समझते हैं, ये कैसे यूज़ होते हैं। इसमें सबसे पहले अगर हम हु की बात करें तो आप एक दो बातें याद रखो। पहली बात तो ये कि इसका यूज़ किसके लिए होता है, इसका यूज़ पर्सन्स के लिए होता है, व्यक्तियों के लिए होता है। और दूसरा, इसके बाद या तो हेल्पिंग वर्ब का यूज़ किया जाता है, हेल्पिंग वर्ब, या फिर इसके बाद किसका यूज़ होगा, मेन वर्ब, हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब का यूज़ होता है। होम जो होता है इसके बाद हम नाउन का भी यूज़ कर सकते हैं और इसके बाद हम प्रोनाउन का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हुज के बाद हम ओनली नाउन का यूज़ कर सकते हैं, ओनली नाउन, प्रोनाउन का यूज़ नहीं कर सकते। अब देखो ये तो इसमें तो कोई दिक्कत आएगी नहीं आप लोगों को, क्योंकि हु का यूज़ पर्सन के लिए होता है और बाद में हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब आती है। लेकिन यहाँ दिक्कत आ सकती है क्योंकि होम के बाद भी नाउन है और हुज के बाद भी नाउन है। प्रोनाउन अगर आ जाएगा जब तो हमें समझ में आएगा कि हुज का यूज़ नहीं होगा, होम का यूज़ होगा। लेकिन नाउन आ गई तो आप फंस सकते हो। तो इससे बचने के लिए आपको हिंदी अर्थ पे जाना पड़ेगा। होम का अर्थ होता है जिसे और हुज का अर्थ होता है जिसका। बस यहाँ से आपको रास्ता मिल जाएगा सेंटेंस में एरर निकालने का। अब अपन एग्जाम्पल से समझते हैं। सबसे पहले अपन ऐसे लिखते हैं कि mister Sharma, mister Sharma is a good man, mister Sharma is a good man who is, who is my neighbour, who is my neighbour. अब देखो who person के लिए होता है तो मिस्टर शर्मा पर्सन है और इसके बाद हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब आनी चाहिए तो ये वर्ब भी आ रही है, इसलिए ये सेंटेंस तो सही है। यहाँ पर होम लिख दोगे तो गलत है क्योंकि होम के बाद तो नाउन या प्रोनाउन आता है, हुज के बाद ओनली नाउन आता है, तो यहाँ पर वर्ब है। और बाई चांस यहाँ पर आपको एग्जाम्पल में या क्वेश्चन में हुज या होम देता है तो ये गलत होंगे क्योंकि बाद में वर्ब पड़ी है, वर्ब तो हु के बाद ही आएगी। ओके, अब होम और हुज को समझ लेते हैं। जैसे John, John whom, whom teacher scolded, whom teacher scolded is weeping. ये कह रहा है कि जॉन जिसे टीचर ने डांटा था रो रहा है। और होम का अर्थ क्या होता है, जिसे, और होम के बाद नाउन आ सकती है क्या, होम के बाद टीचर नाउन आ सकती है, इसलिए सही है। और अगर मैं यहाँ पर लिखता हुज, हुज के बाद भी तो नाउन आ सकती है ना, ये रहा हुज, इसके बाद भी नाउन आ सकती है। अगर मैं हुज लिखता तो ये गलत हो जाता। गलत क्यों हो सकता था भाई, हुज के बाद तो नाउन यूज़ कर सकते हैं, फिर गलत क्यों हुआ, क्योंकि अब हिंदी अर्थ के अनुसार अर्थ नहीं बैठ रहा, क्योंकि हुज का अर्थ होता है जिसका, तो जॉन जिसका टीचर ने डांटा था नहीं होगा, जॉन जिसे टीचर ने डांटा था ये होना चाहिए, इसलिए अपन होम का यूज़ करेंगे। हाँ, अगर प्रोनाउन होगा फिर आपको तो होम ही का यूज़ करना, हुज तो होगा नहीं। जैसे अगर मैं ये सेंटेंस ऐसे लिखता हूँ, जॉन, और मैं यहाँ पर लिखता हूँ हुज आई स्कोल्डेड, जिसे मैंने डांटा था, is weeping. John जिसे मैंने डांटा था रो रहा है। तो यहाँ पर अब देखो हुज, यहाँ पर आई क्या है, आई तो प्रोनाउन है, प्रोनाउन तो हुज के बाद तो प्रोनाउन आता नहीं, ओनली नाउन आता है। प्रोनाउन आता किसके बाद है, हुम के बाद। तो निश्चित रूप से यहाँ पर आंसर क्या होगा, हुम होगा। अब आप सोच रहे होंगे सर फिर ये हुज यूज़ कहाँ होता है। हुज का यूज़ मैं आपको इस तरह बता रहा हूँ, जैसे कि John, John whose mobile phone has lost, mobile phone has lost is weeping. John जिसका मोबाइल फ़ोन खो चुका है रो रहा है। अब हुज का अर्थ क्या होता है, जिसका, और मोबाइल फ़ोन क्या है, नाउन, तो हुज के बाद नाउन आती है, और हिंदी अर्थ क्या होता है, जिसका, तो जॉन जिसका मोबाइल फ़ोन खो चुका है रो रहा है। इस तरह से ये रिलेटिव प्रोनाउन में हु, हुज, हुम और दैट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। इनका यूज़ आज की क्लास में हमने पढ़ा, अगली क्लास में फिर और कंसेप्ट के साथ मिलते हैं। तब तक नमस्कार।